नमस्ते, welcome to the Peepal Farm Helpline. मेरा नाम शाइनी है
मेरा नाम Dr. Gulshan है।
और आज हम बात करने वाले हैं जानवरों में heat stress के बारे में। तो Dr. Gulshan, heat stress exactly होता क्या है?
जब कभी जहाँ एनिमल्स रहते हैं उनके सराउंडिंग का टेम्परेचर बढ़ जाता है और उस टेम्परेचर बढ़ने के कारण एनिमल्स की तबीयत ख़राब होती है।
डॉग्स में, कैट्स में heat stress के लक्षण क्या हैं?
सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो है drooling of saliva, excessive panting, उनका रेस्पिरेशन रेट बहुत बढ़ जाता है और कई बार कई डॉग शेडी एरिया में बैठते हैं जाके ताकि वो अपने body temperature को थोड़ा सा कम कर सकें।
तो अगर लार्ज एनिमल्स की बात की जाए, जैसे कि गाय हो गए, बैल हो गए या हॉर्सेस हो गए, इनमें क्या लक्षण दिखते हैं heat stress के?
लार्ज एनिमल में heat stress के सेम ही साइंस हैं। Excessive respiration rate, body temperature बढ़ जाएगा, सेलिवेशन भी होगी काफ़ी।
अगर हमारे किसी जानवर में heat stress के इस तरह के कोई लक्षण दिखते हैं तो हमें क्या करना चाहिए?
Heat stress जनरली बॉडी का बढ़ा हुआ टेम्परेचर है, तो बॉडी के टेम्परेचर को कम करने के लिए हमें एंटीपायरेटिक्स देने होंगे। या आपका कोई भी एनिमल आप जहाँ रखते हैं, जहाँ रहता है, तो वहाँ का टेम्परेचर आपको कंट्रोल करना होगा सो that कि वो ईज़िली वहाँ पे रह पाए।
तो हमें ऐसा क्या करना चाहिए जिससे हमारे pets को heat stress ना हो?
जहाँ आपका पेट रहता है उसके इन्वायरमेंट का टेम्परेचर आप कंट्रोल करें, उनको पूरा प्रॉपर अमाउंट में ठंडा पानी रेगुलर टाइम पीरियड में देते रहें। इससे heat stress कंट्रोल होने में काफ़ी मदद मिलती है।
Thank you Dr. Gulshan. अगर आपके पास कोई सवाल है आपके pets की हेल्थ से रिलेटेड तो फेसबुक पे वेट्स हू केयर करके हमारा जो पेज है उसे ज्वाइन करना ना भूलें और अपने जो सवाल है वो फ़ोटोज़ के साथ आप पोस्ट कर सकते हैं। Thank you.
Thank you.